नमस्कार दोस्तों I hope आप सभी बहुत अच्छे होंगे। दोस्तों आज हम बात करने जा रहे हैं core mining को लेके, और core mining को लेके बहुत सारे रेट वाली बहुत सारे खुशखबरी और बहुत सारे इंपॉर्टेंट अपडेट्स आ चुके हैं। सो दोस्तों आज हम बात करने जा रहे हैं कोर माइनेंट की लॉन्चिंग की डेट्स के बारे में, और इस चीज़ को लेके बहुत सारी चीज़ों की क्लैरिफिकेशन आई है। और उसके साथ साथ गाइज कोर अभी बहुत सारे डिफरेंट बड़े बड़े एक्सचेंजेस के साथ लिस्टेड होने वाला है, और उस चीज़ को लेके ऑफिशियल अपडेट्स आ चुके हैं और बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं जो आपको वीडियो के अंदर पता लगेगी। सो गाइस वीडियो को शुरू से लेके एंड तक देखना, और एक बहुत छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आप चैनल पे नए हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑल पे ज़रूर प्रेस कर लो। चलिए गाइस स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले अपडेट की तरफ हम चले, जो सबसे इंपॉर्टेंट अपडेट है, जहां बताया जा रहा है you can now link your Core mainnet wallet MetaMask address from to Core Satoshi app. तो यहाँ पे अभी बहुत अच्छी चीज़ निकली है, जहाँ पे कि कोर मैनेट का जो आपका वॉलेट है उसको सिंपली कोर सतोशी ऐप में कर सकते हो। तो यहाँ पे आपको इस टाइप का इंटरफेस देखने को मिलेगा, जहाँ पे विड्रॉल एड्रेस डालना है, एसेट पासवर्ड डालना है और कोर लिंक विड्रॉल एड्रेस पे आपको क्लिक करना है। तो यहाँ पे आपका प्रॉपर शो करेगा कितना बैलेंस है, 17 पॉइंट समथिंग यहाँ पे शो कर रहा है, और उसके साथ अवेलेबल बैलेंस भी यहाँ पे दिखाएगा, और यहाँ पे link as a withdrawal address भी दिखाएगा, ठीक है। एंड गाइस मैं आप सभी को ट्विटर हैंडल पे ले जाता हूँ। ट्विटर हैंडल पे सेकंड नंबर पे जो कि बिजनेस एंड फाइनेंस है उसके अंदर कोर डायो ट्रेंड कर रहा है, और यहाँ पे 26.4 के एज अ इसमें ट्विटर पे एज अ रीट्वीट्स किए गए हैं। अब गाइस हम चलते हैं मोस्ट इंपॉर्टेंट अपडेट्स की तरफ जो कि कोर डायो की तरफ से आ चुके हैं। यहाँ पे लिखा है Bitforex to open Core USDT trading pair its mainnet launch. तो यहाँ पे साफ साफ क्लियर किया गया है कि मैनेट लॉन्चिंग को लेके यहाँ पे as a bit forex open कर रहा है कोर के साथ एज अ यूएसडीटी ट्रेडिंग, ठीक है, जो कि यूएस के अंदर जो होता है डॉलर्स के अंदर ट्रेडिंग की बात कर रहा है। ओके, तो यहाँ पे साफ साफ लिखा है leading centralised exchange CEX in this sector have backed Core DAO even since its mainnet debut. Bitforex is the most recent to support the decentralised organisation. तो अभी के हिसाब से सबसे जो रिसेंटली काम मतलब चलता जा रहा है वो बिट फॉरेक्स करके है, जो कि अभी मोस्टली रिसेंटली है, मतलब अभी के टाइम में क्रिप्टो फील्ड के अंदर चल रहा है। In order to promote Core goals Bitforex exchange has join other elites exchanges including Gate, O K X and M E X. तो रिसेंटली इन्होंने मतलब इन सभी के साथ काम किया है, गेट के साथ भी काम किया है, ओ के एक्स के साथ भी काम किया है, एम ई एक्स के साथ भी काम किया है। ऑन जनवरी 18, ठीक है, जनवरी 18 को the protocol declare its collaboration with Core DAO. तो आज के दिन इन्होंने डिक्लेयर किया है कि हम काम करने वाले हैं कोर डायो के साथ and started its intention to launch the Core token. तो इनका जो मेन इंटेंशन है कि वो कोर टोकन को लॉन्च करना है, ठीक है, जो एज अ मैनेज की बात कर रहे हैं। और Bitforex said that trading is Core USDT will begins as soon. तो जो कोर की जो ट्रेडिंग होने वाली है वो डॉलर्स के अंदर देखने को मिलेगा आपको soon at deposit satisfy with the mineral liquidity requirements. तो जहाँ पे आप simply as a simply withdrawal कर सकते हो कर सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पे लिक्विडिटी को बहुत इंपॉर्टेंस दिखाई गई है, जैसे कि आप इस वाली एज अ अपडेट में देख सकते हो। ओके एंड गाइज अब हम चलते हैं दूसरे मोस्ट इंपॉर्टेंट अपडेट की तरफ, जहां पे बताया जा रहा है, यहाँ पे आप देख, देख सकते हो कि जस्ट वेट गाइज, यहाँ पे लिखा है Poloniex exchange has announce to launch its mainnet. तो गाइज अभी जो पोलोनिक्स करके है वो भी इसके साथ काम करने की बात कर रहा है। चलते हैं अपने सेकंड मोस्ट इंपॉर्टेंट अपडेट की तरफ, जहां बताया जा रहा है Poloniex exchange has announce it will be list Core for trading pair with USDT. तो यहाँ पे पोलोनिक्स भी एज अ सेम चीज़ कर रहा है जो कि अनाउंस कर चुका है एज अ कोर के साथ ट्रेडिंग पेयर करने का, जो कि यूएस डॉलर्स के अंदर है। और यहाँ पे प्रॉपर डेट कंफर्मेशन की बात की है आफ्टर लॉन्चिंग इस मैननेट रिसेंटली जनवरी 14। जैसे कि आप सभी को पता है रिसेंटली जनवरी 14 को इसका लॉन्चिंग हुआ 2023 के अंदर। As a crypto currency and derivatives exchange Poloniex reportedly announce that it will be list on Core DAO token, making it the fifth exchange platform to do so. So basically यहाँ पे फिफ्थ एक्सचेंज होने वाला है जिसके साथ ये काम करने वाला है। एंड यहाँ पे लिखा है after the Core DAO mainnet successful launch, अब जैसे ही सक्सेसफुल लॉन्च हो जाएगा तो numerous exchange have already shows interest in listing the Core token for trading including BitMart, OKX, Huobi, MEXC and Coin W exchange. तो यहाँ पे एक बहुत इंपॉर्टेंट बात की जा रही है, जैसे ही सक्सेसफुली कोर मैनेट मार्केट के अंदर आ जाएगा क्रिप्टो करेंसी के अंदर, तो वहाँ पे उसके बाद बहुत सारी बड़ी-बड़ी एक्सचेंजेस हैं जो बिटमार्ट है, ओकेएक्स है, ये इनके साथ ऑटोमेटिकली आ जाएंगी। और वैसे भी आप सभी को पता है बिटमार्ट, ओकेएक्स, ह्यूबिक ने ऑफिशियल एज अ कंफर्मेशन दे दिया है कि हम एज अ काम करेंगे इसके साथ, और बहुत सारी बड़ी-बड़ी एक्सचेंजेस अब जुड़ने की इसकी बात भी कर रही है। As soon as deposit meets the minimal liquidity requirements, liquidity requirements, core USDT trading will be launched and deposits and withdrawals will be allowed. तो यहाँ पे एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ की बात कर रहे हैं जो कि लिक्विडिटी रिक्वायरमेंट्स है। जैसे कि आप किसी भी क्रिप्टो करेंसी के अंदर डिपॉजिट करते हो तो वहाँ पे एक लिक्विड रेशियो होता है, तो वो बहुत इंपॉर्टेंट करता है कि आप उसमें डिपॉजिट कर रहे हो तो विड्रॉल भी कितनी फास्ट कर सकते हो, ठीक है। तो वो सर्विसेज के लिए बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। Core DAO is still at the top of the Twitter trend, जैसा कि यहाँ पे बताया जा रहा है कोर अभी के टाइम में four four days after the formal mainnet launch, जैसे ही इसका फॉर्मल मैनेट लॉन्च हुआ है लगातार चार दिन से core mainnet as a Twitter पे ट्रेंड कर रहा है। Was declared on the website CoinMarketCap, CoinGecko and CoinCarp which analyse crypto currency data and track real time crypto currency prices. तो इसी वजह से कॉइन गेको, कॉइन मार्केट कैप ऐसी बड़ी बड़ी एज अ वेबसाइट्स के अंदर आपको देखने को मिल रहा होगा और इसके प्राइजेस को लेके बहुत सारे ट्रैकिंग चल रही है कि इसका प्राइस ये रहेगा, ये रहेगा। यूजर्स में already keep tracking of the official price of Core. तो यूजर्स जो हैं बहुत सारे एक्साइटेड हैं इसके प्राइस को लेके कि कैसे कैसे इसका प्राइस रहने वाला है। और Core DAO is the official organisation to Satoshi app ecosystem. It represent the opportunity To the miners to access new revenues streams by the contribution. So basically आप सभी को पता है इसका बेसिकली काम क्या है कि बहुत सारे रिवेन्यूज़ क्रिएट करना, वेब थ्री पे काम करना, ब्लॉकचेन्स पे काम करना और जो भी बाकी क्रिप्टो करेंसीज़ की जितनी भी चीज़ें हैं उन सभी को कवर करना। एंड जो नेक्स्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट यहाँ पे कवर किया जा रहा है जो कि बिटमार्ट को लेके है, BitMart announce, announce date for listing of the core mainnet. तो यहाँ पे बिट बिटमार्ट ने भी इस चीज़ को लेके अनाउंसमेंट किया है, जो कि यहाँ पे आप देखते हो कि अभी के टाइम में बताया जा रहा है since the core DAO mainnet launch three days ago and some have made deposit opening community commitments. तो यहाँ पे बहुत सारी एक्सचेंजेस ने कमिटमेंट किया है कि हम इतना डिपॉजिटरीज करने वाले हैं। According to the release of Huobi and the core DAO deposit feature will be go live on January 21। तो 21 जनवरी को ये लाइव होने वाला है और ह्यूबिक ने और बाकी जो दो चार क्रिप्टो एक्सचेंजेस हैं इन्होंने बोला है, रिलीज़ कर दिया है कि हम एज अ डिपॉजिट्स को ऑन करेंगे। The official tweet for the Huobi exchange Twitter account reveal that listing will be made accessible for public trade as soon as possible it is lifted on the platform. जैसे ही मार्केट के अंदर आप सभी को ये देखने को मिलेगा तो बाकी जो भी सारी चीज़ें हैं वो एज अ डिपॉजिट्स और बाकी जो ट्रेडिंग फीचर्स हैं वो आप सभी को देखने को मिलेंगे। तो यहाँ पे साफ-साफ लिखा है अपकमिंग न्यू लिस्टिंग की बात भी की जा रही है और 21 जनवरी को आपको ये सारी चीज़ें देखने को मिलेगी, ठीक है। Earlier Huobi global exchange also announce that it will support the core DAO community ethos and that it may be list the core token for public trading. So जो कोर टोकन होने वाला है पब्लिक ट्रेडिंग के लिए होने वाला है, जैसा कि आप सभी को यहाँ पे पता है। सो दोस्तों गाइस आज की वीडियो के अंदर यही था। आई होप आपको समझ में आया होगा। अभी तक वीडियो पे बने हुए हो गाइस तो प्लीज़ एक लाइक ज़रूर कर देना एंड चैनल पे नए हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑल पे ज़रूर प्रेस कर देना। सो दोस्तों आज के इतना ही, मिलते हैं नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।